Hello everyone, welcome to Jasvee's Kitchen. आज हम बनाएंगे फूलों से आइसक्रीम जो आपने कभी भी नहीं खाई होगी। ये delicious होने के साथ साथ विटामिन्स और मिनरल्स का तो खजाना है। तो चलिए तीन फ्लेवर्स में इसको बनाना शुरू करते हैं। एक पैन में मैंने दो कप दूध ले लिया है। दूध आप कोई सा भी ले सकते हैं जो आपके घर में आता है। अगर कच्चा होगा तो ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि हम इसमें कुछ मलाई नहीं ऐड कर रहे हैं। अगर हम बॉईल कर रहे हैं तो फिर मलाई निकल जाती है, वो दूध थोड़ा पतला रह जाता है। तो फुल फैट अगर आप ले लेंगे तो अच्छा रहेगा और कच्चा दूध लेंगे। तो हमने दो कप दूध यानी कि हाफ लीटर दूध डाल दिया है। उसमें दो लेवल्ड टेबल स्पून मैंने कॉर्नफ्लोर डाला है और दो टेबल स्पून ही मैंने शुगर डाल दी है। क्योंकि मैं मिल्क पाउडर स्वीटेंड ले रही हूँ तो इसलिए मैं दो चम्मच शुगर ऐड कर रही हूँ। अगर आप अनस्वीटेंड ले रहे हैं, मतलब जो मीठा वाला मिल्क पाउडर नहीं है, तो फिर आप एक चम्मच चीनी या फिर दो चम्मच चीनी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। तो ये वन फोर्थ कप मैंने मिल्क पाउडर लिया है जो कि मीठा वाला है। इसको भी हम डाल के चला लेते हैं। पहले हम गैस नहीं ऑन करते, पहले हम बिना गैस ऑन किए ही सब चीज़ों को जैसे चीनी और कॉर्नफ्लावर को मिक्स कर लेते हैं। उसके बाद गैस ऑन करके मिल्क पाउडर ऐड करते हैं और फिर उसको चलाते जाते हैं ताकि जो हमने कॉर्नफ्लोर डाला है वो नीचे नहीं लगे। कॉन्टिन्यूसली चलाते हुए दो तीन मिनट तक पकाते हैं तो ये गाढ़ा हो जाता है। ये देखिए काफ़ी थिक कंसिस्टेंसी हो गई है, चम्मच की बैक साइड पे ये अच्छे से कोट होने लगा है। तो इसका मतलब है कि ये कुक हो गया है। अब हम गैस की फ्लेम ऑफ कर देते हैं और इसको चलाते हुए ठंडा कर लेते हैं। अगर आपको जल्दी है तो नीचे एक पानी रख लीजिए बाउल में और फिर चलाते जाइए, जल्दी से ठंडा हो जाता है। फिर आप जिस भी मोल्ड में या बर्तन में आप इसको जमाना चाहते हैं उसमें डाल के क्लिंग रैप लगा के या फिर एल्यूमिनियम फॉयल लगा के उसको फ्रीज़र में रख दीजिए डेढ़ दो घंटे के लिए, या तब तक जब तक ये सेमी सेट ना हो जाए। तो फिर हम इसको चम्मच के साथ थोड़ा सा सॉफ्ट कर लेते हैं और फिर मिक्सर ग्राइंडर में इसको डाल के अच्छे से चला लेते हैं। और ये देखिए कितनी क्रीमी फ्रॉथी सी इसकी टेक्सचर हो गई है, बहुत ही अच्छी हो गई है। अब हम इसको तीन पोर्शंस में डिवाइड कर लेंगे, क्योंकि हमने ये आइसक्रीम तीन फ्लेवर्स में बनानी है। तो तीन बाउल्स में अलग-अलग निकाल के उसको क्लिंग रैप लगा के या फिर एल्यूमिनियम फॉइल के साथ रैप करके फ्रीज़र में रख दीजिए। अब मैंने पहली लेयर की तैयारी के लिए ये देखिए मैंने रोज़ पेटल्स ले ली है। ये तीन चार फ्लावर्स की रोज़ पेटल्स हैं। इसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। फिर मैंने आधा टीस्पून उसमें गुलाब जल या फिर रोज़ एसेंस डाल के उसको सोक करके रख देंगे। चाहे उसमें नेचुरली होता ही है एसेंस, पर मैंने आधा चम्मच उसमें रोज़ एसेंस डाला है।
दूसरी तरफ़ आ, मैंने आधा कप दूध लेके उसमें एक चम्मच पिसी हुई चीनी डाल के उसको ऐड कर लिया, मिक्स कर लिया है। मीठा दूध बना लेंगे। और फिर मैंने एक केक टिन लिया है, आप जिस भी मोल्ड में या जिस भी बाउल में आप उसको फ्रीज़ करना चाहते हैं आइसक्रीम को, वो आप ले लीजिए। ये मेरे पास छोटा सा मोल्ड है क्योंकि मैं बहुत थोड़ी क्वांटिटी में बना रही हूँ, तो ये छोटे से मोल्ड में जो नीचे से उसका बेस नहीं है, तो इसलिए मैंने एल्यूमिनियम फॉयल लगाया है, उसके ऊपर मैंने ये रबड़ बैंड लगा के उसको फिक्स कर दिया है। अब इसमें मैंने इसकी बेस के लिए ब्राउन ब्रेड ली है। ब्राउन ब्रेड के राउंडल्स कट करके आप लगा सकते हैं या फिर पीसेस कट करके, जैसे भी आपको इजी लगे। आप इसके साइज़ के राउंडल्स कट करके नीचे बेस पे लगा दीजिए, एक पार्चमेंट पेपर नीचे रख लीजिए। और जैसे हम केक मोल्ड को साइड पे पार्चमेंट पेपर लगा के रखते हैं ना बेकिंग के लिए, इसमें भी वैसा ही करेंगे ताकि आइसक्रीम डी मोल्ड करनी आसान हो जाए। उसमें क्या करते हैं, हम रिफाइंड ऑयल लगाते हैं या फिर उसको मैदे के साथ डस्ट करते हैं, इसमें ऐसा कुछ नहीं करना। साइड पे आप पार्चमेंट पेपर लगाइए, एक बेस पे लगा दीजिए उसी राउंडल में कट करके, और फिर बेस लगा दीजिए ब्रेड का। ब्रेड को फिर हम उस जो मीठा दूध है ना उसके साथ ज़रा सा सोक कर लेते हैं ताकि वो सूखी सी ना रहे ब्रेड। तो ये देखिए मैंने एक बोल निकाल लिया है फ्रीज़र में से। हम अब इसकी फर्स्ट लेयर की तैयारी करेंगे। तो ये मिक्सर मिक्सचर ग्राइंडर में मैंने एक बोल की आइसक्रीम को डाल दिया है जो सॉफ्ट थी, सेमी सेट हुई हुई थी। उसमें मैंने जो रोज़ पेटल्स सोक करके रखी थी रोज़ एसेंस के साथ, उनको डाल दिया है और एक ड्रॉप मैंने रेड जेल कलर डाला है जो कि एडिबल है। आप इसके बगैर भी बना सकते हैं, ये ऑप्शनल है। इसको ब्लेंड कर दीजिए, जो देखिए कितना अच्छा सा कलर आ गया है, जैसे स्ट्रॉबेरी का कलर होता है। और इसमें जो छोटे छोटे ग्रेनुअल्स होते हैं ना रोज़ पेटल्स के, वो बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो हमने जो ये देखिए नीचे ब्रेड का बेस लगा के उसको दूध के साथ सोक कर लिया था और फिर मैंने क्लिंग रैप के साथ उसको रैप करके पंद्रह मिनट के लिए फ्रीज़र में रख दिया था। उसको अब मैंने फ्रीज़र से निकाल के फर्स्ट लेयर का जो मिक्सचर हमने तैयार किया है अभी रोज़ पेटल्स के साथ उसको डाला है और फिर क्लिंग रैप के साथ फिर से मैंने उसको कवर करके फ्रीज़र में रख देते हैं ताकि वो फिर से सेट हो जाए, क्योंकि हमने दूसरी लेयर इसके इसके ऊपर डालनी है। तो अगर ये ढीली रहेगी ना ये वाली लेयर तो फिर आपस में वो मिक्स हो जाएँगे कलर। तो इसको सेट करने के लिए फ्रीज़र में रख देते हैं। तो दूसरी लेयर की तैयारी करते हैं। ये मैंने Betel leaf यानी कि पान का पत्ता लिया है। ये जो हार्ट शेप पान का पत्ता होता है ना, ये हमारे फंक्शंस में, फेस्टिवल्स में बहुत यूज़ होता है, ठंडक देता है गर्मी में बहुत सारी, और इसके तो इतने सारे फ़ायदे हैं कि मैं गिना नहीं पाऊँगी। ये एंटी बैक्टीरियल है, एंटी इन्फ्लामेटरी है, ठंडक देता है शरीर को, और इसमें कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करने की भी ताकत है। तो मैंने ये जो पत्ता वॉश करके ले लिया था उसको चॉप कर लिया छोटे पीसेस में, और इसमें एक टीस्पून मैंने सौंफ ऐड करी है, ग्रीन वाली जो मीठी वाली होती है, और दो इलायची के दाने, दो इलायची के दाने ऐड करके फिर हम ये जो सेकंड वाला बोल है ना फ्रीज़र में हमने रखा था, उसको निकाल लेते हैं और उसको थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक वेट करते हैं। अगर वो ज़्यादा हार्ड हो गई आइसक्रीम तो थोड़ा सा उसको सॉफ्ट कर लीजिए, फिर उसको मिक्सर ग्राइंडर में डालिए। नहीं तो मोटर का ज़ोर ज़्यादा लगता है और फिर वो ख़राब होने के चांसेस होते हैं ग्राइंडर के। तो हम उसको सेमी सेट जब मतलब थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए, फिर उसको ग्राइंडर जार में डाल के जो हमने पान का मिक्सचर बना के रखा ना, एक पान का पत्ता, थोड़ी सी सौंफ और दो छोटे इलायची के दाने और एक drop green edible gel colour, वो डाल के हम इसको चला लेते हैं। और ये देखिए कितनी स्मूथ सी ये पेस्ट बन गई है। कलर भी बहुत अच्छा आया है, बहुत रिफ्रेशिंग सा कलर है ना। तो ये हमारी दूसरी लेयर की तैयारी हो गई है। जब तक हम देख लेते हैं, ये जो हमने बोल रखा था, सॉरी केक मोल्ड रखा था, हमने फर्स्ट लेयर सेट होने के लिए देखिए सेट हो गई है। तो अब इसके ऊपर हम दूसरी लेयर की जो हमने पान वाली लेयर बनाई है आइसक्रीम की, उसको पोर कर देते हैं और फिर से हम उसको क्लिंग रैप लगा के फ्रीज़र में रख देते हैं डेढ़ दो घंटे के लिए, क्योंकि ये बहुत थोड़ी क्वांटिटी में है तो ये बहुत जल्दी सेट हो जाती है। तो आप अगर ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं तो उसी के अकॉर्डिंग आप ज़्यादा टाइम रखिएगा। ये अब हो गई है थर्ड लेयर की तैयारी, जिसमें मैंने मैरी गोल्ड के फ्लावर्स लिए हैं दो, ये येलो कलर में है। आपको पता है कि ये सैफरन का सब्सटीट्यूट भी है, होते हैं। सब्सटीट्यूट ये है सैफरन का। सैफरन तो बहुत महंगा होता है, लेकिन ये बहुत इजीली अवेलेबल हैं और लेकिन काम वही करते हैं। इसका कलर बहुत ही अच्छा आता है। तो मैंने ये इन दो फ्लावर्स को अच्छे से वॉश करके उसकी पेटल्स निकाल ली हैं। बहुत ही टेंडर होती हैं इनकी पेटल्स और इसके बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है ये और विटामिन ए की प्रोडक्शन में काम करता है, एंटीसेप्टिक और एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ के साथ होता है। तो बहुत सारे ये जो फ्लावर्स हम यूज़ कर रहे हैं ना, ये सभी में एंटीऑक्सीडेंट्स भी बहुत सारे होते हैं। तो हमारी हेल्थ के लिए ये फ्लावर्स बहुत ही अच्छे हैं। तो हम, हम इसको, ये एडिबल होते हैं इसलिए हम इसको खाने में भी शामिल कर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने थर्ड लेयर के लिए थर्ड वाला बोल निकाला फ्रीज़र में से, उसको मैंने ग्राइंडर जार में डाला जो सॉफ्ट हो गई थी, सेमी सेट थी आइसक्रीम, उसको निकाल के मैंने ग्राइंडर जार में डाला और जो मैरी गोल्ड की पेटल्स थी वो वाली डाल दी हैं। और इसमें मैंने कोई एडिबल कलर नहीं यूज़ किया है, मैं इसको ऐसे ही रखना चाहती थी। इसका बहुत ही अच्छा, बहुत ही प्यारा कलर आया है, लाइट सा येलो, बहुत ही अच्छा लगा मुझे, तो मैंने कलर उसमें ऐड नहीं करा है। तो अब इसकी जो थर्ड लेयर हमने बनाई है, वो दो वाली जो हमने पहले सेट कर ली है दो लेयर्स, उसके ऊपर डाल देते हैं। ये मोल्ड एक्चुअली में थोड़ा सा छोटा पड़ गया है, तो मैं अब थोड़ा सा डाल रही हूँ इस पर थर्ड वाली लेयर का मिक्सचर और फिर से मैं इसको एल्यूमिनियम फॉयल के साथ कवर करके फ्रीज़र में रख देती हूँ थोड़ी देर के लिए, 10-15 मिनट के लिए। फिर हम उसके ऊपर ड्राई फ्रूट्स लगाएंगे, जिसमें मैंने काजू और पिस्ते लगाए हैं। आप जो भी चाहें ड्राई फ्रूट्स छोटे टुकड़ों में कट करके उसके ऊपर लगा दीजिए ताकि वो अच्छे से फिक्स हो जाए।
तीन चार घंटे फ्रीज़र में रखने के बाद ये अच्छे से सेट हो गई है। अब हम इसके पार्चमेंट पेपर्स हटा देते हैं और ये तीनों लेयर्स तीन फ्लेवर्स के साथ बहुत बहुत अच्छे से सेट हो गई हैं। आप इसको एंजॉय करिएगा और अपनी फीडबैक मुझे ज़रूर दीजिएगा। ये बहुत ही अच्छी है, बहुत nutritious भी है, इसमें बहुत सारे गुण भी हैं। देखो रोजेस हमने यूज़ किए हैं, marigolds हैं, Betel leaf है, तीनों के बहुत ही अच्छे अच्छे क्वालिटीज़ हैं। आप उस सर्च करिएगा फिर जानिएगा कि कैसी nutritious आइसकृीम बनी है। जो रोजेज़ हैं वो मीठी सी खुशबू देने के साथ साथ vitamin A, C, E, iron और कैल्शियम का बहुत अच्छा सोर्स होते हैं। marigolds को मेडिसिनल फ्लावर बोला जाता है, जो कि हमारी स्किन और आई हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। सो इसको ट्राई ज़रूर करिएगा और अपनी फीडबैक मुझे ज़रूर दीजिएगा। I believe in homemade food is always good because it is hygienic, healthy, fresh and nutritious. Thank you for watching.